कि यजुर्वेद के मंत्रों का उच्चारण इनमें से कौन सा पुरोहित करता है? होता, अधर्व्यु, उद्गाता या उद्गात्री, इनमें से कोई भी है। क्या होगा इसका सही आंसर? बोलिए। अधर्व्यु। आपका आपका क्या मतलब जैसा ये बोले वैसा। अच्छा, ये बात सही है ना। यजुर्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाला अधर्वी, उद्गाता जो है वो सामवेद के मंत्रों का उच्चारण करता है। कल्प सूत्र साहित्य के कितने भाग हैं? How many parts are there? Kalpa Sutra एक, दो, तीन, चार। कल्प सूत्र जो साहित्य है उसके कितने भाग हैं? बोलो, आप क्या कहते हो? तुक्का लगा रहे हो ना? हाँ, आप तुक्का तो लग गया तो ठीक है, नहीं तो हाँ कितने? पक्का तुक्का फेंक रहे हो? दो पता है तो जो पता है वो बोलना चाहिए, जो नहीं पता है उधर भी जाओगे क्या? तीन। कल्प सूत्र साहित्य के तीन भाग है। अगला आ जाता है कि स्रोत सूत्र में क्या वर्णित है? स्रोत सूत्र में क्या वर्णित है? ठीक है, यज्ञ संबंधी नियम दिए गए हैं, सांसारिक नियमों का वर्णन है, सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक कर्तव्यों के बारे में है, या इनमें से किसी के भी बारे में नहीं लिखा हुआ है। तो क्या होगा राइट आंसर बताओ? स्रोत सूत्र। क्या नहीं पता? कुल मिला के प्रश्न देख के हालत यह है कि हमें नहीं पता, यही तो स्थिति बनती है। जबकि ये उसमें जब वैदिक साहित्य पढ़ते हैं ना आर्यों के बारे में, तब इसके बारे में चर्चा की जाती है। तो यज्ञ संबंधी जो नियम है उनका वर्णन किया गया है। अगला आता है, इनमें से किस ग्रंथ में हिंदुओं, यवनों और शकों के संघर्ष का वर्णन किया गया है? काव्यादर्श में किया है, रामायण, महाभारत, अथर्ववेद, इनमें से कौन? और आप बताओ, गैस करो ठीक से, किस नहीं पता? रामायण पढ़ी है लगता है, फिर महाभारत क्यों बोलते हो? महाभारत में क्या रिश्वत मिली थी कि नहीं? तुम ये नहीं, ये बता देना, समझ रहे हो? ऐसा मत करो। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर है पांचवा, सबसे प्राचीनतम पुराण जो है वो इनमें से कौन सा है? स्कंद पुराण, अग्नि पुराण, मत्स्य पुराण, विष्णु पुराण। सबसे प्राचीनतम पुराण कौन सा है? जी बोलिए। मत्स्य, आपका भी मत्स्य, चलो ये तो सही कर देते हैं। मत्स्य पुराण जो है सबसे प्राचीन माना जाता है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सिक्स नंबर, किस साहित्य को आगम कहा जाता है? इनमें से जैन साहित्य को, बौद्ध को, वैदिक को, हड़प्पाकालीन साहित्य को। आगम किसे कहते हैं? हड़प्पाकालीन साहित्य को तो देखो कोई नाम दिया नहीं गया है क्योंकि उसको तो पढ़ नहीं पाए, तो हड़प्पा तो हटा दो, अब तीन बचते हैं। हालांकि ये चूंकि नोट्स में बताया भी गया है, तो यहां पर क्या आएगा नहीं पता, क्या आएगा नहीं पता। जैन साहित्य को आगम साहित्य के रूप में जाना जाता है, ठीक है। तो ये याद कर लेना कि जैन साहित्य जो है वो कौन सा हो गया, आगम साहित्य हो गया। अगला क्वेश्चन है, इनमें से क्या सुमेलित नहीं है? यानी एक कोई जो है वो गलत दिया हुआ है। किताबें जो पढ़ाई गई थी ना, अमर कोश उसके आगे लिखा हुआ है अमर सिंह, कथा सरित सागर इसके आगे लिखा हुआ है सोमदेव, विक्रमांक देव चरित इनके नाम के आगे लिखा है पदमगुप्त, और देवी चंद्रगुप्तम के आगे लिखा हुआ है विशाख दत्त। तो इनमें से कोई एक जो है मिसमैच है, वो कौन सा है? कथा सरित सागर। कथा सरित सागर किसने लिखी? अगर आप भी बोलते हैं तो अमरकोश अमर सिंह ने ही लिखा है, कथा सरित सागर सोमदेव के द्वारा ही लिखा है, विक्रमांक देवचरित जो है ये पदमगुप्त नहीं, इनके द्वारा नहीं लिखा गया है, है ना। और देवी चंद्रगुप्तम ये बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है एट, इसमें देखते हैं इनमें से किस विदेशी यात्री ने मध्य प्रदेश के समाज और संस्कृति का वर्णन अपनी किताब में किया हुआ है? फाह्यान, वेनसांग, इब्न बतूता, अल्बरूनी। कौन सा विदेशी यात्री था जिसने अपने साहित्य में या अपने कुछ में भारत की संस्कृति, भारत के समाज के बारे में लिखा हुआ है? वेनसांग, आप फाह्यान, आप फाह्यान, यहां पर फाह्यान आएगा, उसने लिखा हुआ है। अगला है क्वेश्चन नंबर है नाइन, अशोक के ज्यादातर अभिलेख कौन सी लिपि में लिखे गए हैं? खरोष्ठी, ब्राह्मी, आर्मेइक, इनमें से कोई भी नहीं। अशोक के ज्यादातर अभिलेख कौन सी लिपि के अंतर्गत पाए गए? पक्का ब्राह्मी, सही उत्तर यही हो जाता है। अगला है क्वेश्चन नंबर दसवां, किस वंश के शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के चलवाए? कुषाण वंश, गुप्त वंश, मौर्य वंश, सातवाहन वंश। सर्वाधिक मात्रा में सोने के सिक्के चलवाए इनमें से कौन सा आप बताओ? हाँ जी, ये तो देखो पढ़ाया हुआ है, इस पे डिस्कशन भी इनका था कि सबसे पहले किसने चलवाए, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के वो कनिष्क ने चलवाए थे, सर्वाधिक मात्रा में सोने के सिक्के जो हैं वो गुप्त वंश ने चलवाए हुए हैं। जिसका गलत होता जाए ऑनेस्टी के साथ लिखता जाना कि मेरे इतने ही इतने गलत हो गए। उत्तर भारत के मंदिरों का निर्माण जो है वो ज्यादातर कौन सी शैली में किया गया है? नागर शैली, द्रविड़ शैली, वेसर शैली, इनमें से कोई भी नहीं। ये तीन शैलियां पढ़ाई थी, नागर, द्रविड़, वेसर। वेसर जो थी वो दोनों का मिला जुला रूप था। एक में जो मंदिर बनाए जाते थे ऊंचे चबूतरे पे बनाए जाते थे, एक में गड्ढे में बनाए जाते थे। तो इसमें क्या उत्तर होगा सही आपका? लग रहा है मतलब याद नहीं है, ये गलत स्थिति है। नागर शैली सही उत्तर हो जाता है, याद कर लेना चाहिए। सबसे पहले किस इतिहासकार ने हड़प्पा के टीलों का वर्णन किया है? हड़प्पा के टीलों का सबसे पहले वर्णन इनमें से कौन से इतिहासकार के द्वारा किया गया? General Cunningham, John Marshall, Dayaram Sahni, Charles Masson. Pandey ji खुश हैं कि इसका तो आंसर मुझे ऐसे ऐसे पता है, तो ऐसे ऐसे बताइए। हाँ गलत है, मैसन सही है। चार्ल्स मैसन ने हड़प्पा के टीलों का सबसे पहले उल्लेख किया है। कहाँ आए थे, किसके घर में? हड़प्पा सभ्यता की प्रारंभिक जानकारी देने वालों में नाम आता है। और यहाँ क्या प्रश्न है, दोनों अलग अलग हो जाते हैं, यानी सिंधु घाटी सभ्यता की प्रारंभिक जानकारी देने में उनका नाम आ जाता है, चार्ल्स मैसन। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर है तेरह, हड़प्पा कालीन किस स्थान को किले के अंदर किला कहा गया है? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, राखीगढ़ी, धौलावीरा। बोलिए, किले के अंदर किले की संज्ञा किसे दी गई है? बताते जाओ। मोहनजोदड़ो आपको, मोहनजोदड़ो आपको नहीं। ये क्यों, मतलब किले के अंदर किला मोहनजोदड़ो को क्यों बोल रहे हैं? हाँ, वहां पे कहाँ गया डंडा, क्या था वहां पे? किसके घरों के बाहर? मोहनजोदड़ो में?
ठीक है, हाँ, राखी गढ़ी के बारे में बताया था मैंने आपको कि ये किले के अंदर किले की संज्ञा दी जाती है कि एक तो नगर के भी घेरा गया था और हर घर को भी ऐसे कवर्ड किया गया था, हर घर को। ये भूल जाते हो। राखी गढ़ी हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत इनमें से कौन सी है? हड़प्पा सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत मोहनजोदड़ो का स्नानागार, मोहनजोदड़ो का अन्नागार, हड़प्पा का अन्नागार, लोथल बंदरगाह। बताइए, बताओ। अन्नागार मोहनजोदड़ो का इमारत पूछी जाएगी ना तो ये लगाएंगे अन्नागार। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि किस स्थान से एक तीन कमरों वाला विशाल कब्रिस्तान मिला या जिसे आर थर्टी सेवन नाम दिया, ऐसा कब्रिस्तान कौन से स्थान से खोजा गया? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, चन्हूदड़ो। हाँ जी, नहीं पता। हड़प्पा से मिला है आर थर्टी सेवन नाम से जो कब्रिस्तान है वो। नेक्स्ट है, इनमें से क्या सही नहीं है, है ना? नगर दिए हैं और किस नदी के किनारे हैं वो। मोहनजोदड़ो सिंध नदी, रोपड़ हिंडन नदी, हड़प्पा रावी नदी, कालीबंगा घग्गर नदी। बताओ मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के किनारे मिला? मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के किनारे मिला? तो आप बताओ ना क्या है इसमें। बी, आप बताओ, क्योंकि इसमें लिखा है ये सतलज नदी के किनारे मिला है रोपड़, हिंडन नदी के किनारे नहीं मिला है। बाकी सब सही है, है ना। रोपड़ जो है ये इसमें मिसमैच है। नेक्स्ट, वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी इनमें से कौन सी मानी गई थी? गंगा, यमुना, झेलम, इनमें से कोई भी नहीं। कौन सी? यमुना, इनमें से कोई नहीं। सबसे पवित्र नदी जो थी वो सरस्वती को माना गया था, जो इसमें नहीं दी हुई है। आंसर हमारा चौथा सही हो जाएगा। अगला है अठारह नंबर का, ऋग्वेद में जन शब्द का प्रयोग कितनी बार किया गया है? ऋग्वेद में दो सौ पिचहत्तर, तीन सौ, दो बार, एक बार। जन शब्द, जन जो था गांव को कई सारे गांव मिलकर के, उस कई सारे विष मिलकर के बनते थे। हाँ जी, दो सौ पिचहत्तर बार जन का उल्लेख किया गया है ऋग्वेद में। दशराज्ञ युद्ध जो है वो कौन सी नदी के किनारे लड़ा गया था? सिंध नदी, सरस्वती नदी, परुष्णी नदी, झेलम नदी।
जी तेज बोलो। शायद ए नंबर पे सिंधु नदी पे लड़ा गया, आप बोलो। परुष्णी नदी पे लड़ा गया, परुष्णी नदी के किनारे लड़ा गया था, ये है सही उत्तर। नेक्स्ट है, इनमें से सबसे प्राचीन संस्था जो है वो कौन सी थी? सभा, गण, विदत, समिति। सबसे प्राचीन, बोलिए बोलिए, बोलो, कॉपी कर लो। विदत जो थी सबसे प्राचीन थी, ठीक है। नेक्स्ट आता है, आर्यों के संबंध में इनमें से क्या सही नहीं है, क्या सत्य नहीं है? ये घोड़े से परिचित थे, ये अधिक बैलों से कृषि कार्य करते थे, ये हाथियों से परिचित थे, गाय को अघन्या कहा जाता था। क्या सही नहीं है? हाथियों से परिचित थे, आप बताओ आर्यों के संबंध में। अधिक बैल, ये तो है, ऐसे यज्ञ कार्य करते थे, ये हाथियों से परिचित नहीं, परिचित थे, ये असत्य। किस वेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियों के रूप में वर्णित किया गया? ऋग्वेद, सामवेद, शिल्पवेद और अथर्ववेद। कौन सा? ऋग्वेद। रिश्वत जैसी दे रहे हो धीमे से, ऋग्वेद बोलो। अथर्ववेद आपका। सभा और समिति प्रजापति यानी ब्रह्मा की दो पुत्रियों के रूप में इनका वर्णन किया गया है अथर्ववेद में। नेक्स्ट है, इनमें से उत्तर वैदिक काल में किस अधिकारी को कोषाध्यक्ष कहते थे? उत्तर वैदिक काल में भागदुक, पालागल, संग्रहता और तक्ष, किसे कोषाधिकारी के नाम से जाना जाता था? तुक्का लगाओ, नहीं पता है तो। कौन सा? सी, संग्रहिता। बोलिए ए नंबर आपका सी सही है, संग्रहिता। महाभिनिष्क्रमण किस घटना को कहा गया है? महात्मा बुद्ध के जन्म, महात्मा बुद्ध की मृत्यु, महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ, महात्मा बुद्ध को जब उन्होंने घर छोड़ा, गृह त्याग, महाभिनिष्क्रमण। बोलिए मृत्यु, बोलिए मृत्यु। एक मिनट, एक मिनट में तो खत्म हो जाना है।
क्या? ओम भूर्भुवः स्वाहा। इतना टाइम लगता है इसमें। ग्रह त्याग की घटना, जन्म को कुछ नहीं बोला गया, मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा गया है, ज्ञान प्राप्त को क्या बोला गया है? संबोधि, उपदेश देने को धर्म चक्र प्रवर्तन। नेक्स्ट है, महात्मा बुद्ध से संबंधित क्या सही नहीं है इनमें? पिता का नाम शुद्धोधन, मां का नाम महामाया देवी, पत्नी का नाम यशोदा और पुत्र का नाम राहुल। क्या महात्मा बुद्ध के संबंध में सही नहीं है? बोलिए जल्दी जल्दी, ये चक्र मत घुमाओ, घायल हो जाएगा कोई। क्या? हाँ, सी में क्या? तो फिर क्या था? पत्नी कौन थी उनकी? यशोधरा। हाँ, यशोदा नहीं, पत्नी थी यशोधरा। सी जो है यशोदा महावीर स्वामी की पत्नी का नाम था ना, ठीक है। अगला है, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न इनमें से कौन कौन से माने जाते हैं? बताइए। सम्यक दृष्टि, सम्यक ज्ञान, सम्यक संकल्प, बुद्ध, धम्म और संघ, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, इनमें से कोई भी नहीं। जी, बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि और संघम शरणम गच्छामि, ये बौद्ध धर्म के त्रिरत्न माने जाते हैं। और ए वाले जो हैं वो जैन धर्म के माने जाते हैं। दूसरी बौद्ध संगीति की अध्यक्षता इनमें से किस व्यक्ति के द्वारा की गई थी? महाकश्यप, मोगलीपुत्र तिस्स, वसुमित्र, इनमें से कोई भी नहीं। दूसरी बुद्धिस्ट काउंसिल की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई? बोलिए। वसुमित्र जी जनाब, कितना समय लेंगे? इनका वसुमित्र, इनका महाकश्यप, आप बोले क्या? तीनों ही गलत हो। ये था कौन? जो था नाम था उसका शाबक मीर, दूसरी वाली। नेक्स्ट है, बौद्ध धर्म का हीनयान और महायान दो में विभाजन हुआ था, कौन सी संगीति में हुआ था, कौन सी काउंसिल में हुआ था? पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी। हीनयान और महायान में डिवीजन बोलो। हीनयान वे लोग थे जो महात्मा बुद्ध की शिक्षाओं को बिना परिवर्तित किए हुए पालन करते थे। महायान वे थे जिन्होंने सुधारवादी प्रवृत्ति को अपनाया। आपके अनुसार तीसरी में, आपके अनुसार चौथी में, आपके अनुसार पक्का चौथी में। ये हीनयान और महायान का विभाजन हुआ था। इनमें से किसे भारत का आइंस्टाइन माना जाता है? नागार्जुन, शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, वसुमित्र।
किसे? नागार्जुन। नागार्जुन पक्का? नागार्जुन। महा, महात्मा बुद्ध की पहली जो मूर्ति बनाई गई वो कौन सी शैली में बनाई गई है? गांधार शैली में बनाई गई या द्रविड़ शैली में बनाई गई, नागर शैली में या वेसर शैली में बनाई गई? महात्मा बुद्ध की पहली मूर्ति कौन से स्टाइल में बनाई गई? कौन सी? ए नंबर आपका, ए नंबर गांधार शैली में बनाई जाती है। कनिष्क ने किस व्यक्ति से बौद्ध धर्म की शिक्षा ग्रहण की थी? वसुमित्र, अश्वघोष, सुजान मैत्री, धर्म कीर्ति। बताइए पांडे जी जल्दी। अश्वघोष से आप बोलिए, नहीं पता, आप बताओ। अश्वघोष से इन्होंने बौद्ध धर्म की शिक्षा ग्रहण की थी। महावीर स्वामी से संबंधित नहीं है क्या? उनका जन्म वैशाली में, मृत्यु पावापुरी में, पुत्री का नाम प्रियदर्शिनी, ज्ञान वाराणसी में। महावीर स्वामी के संबंध में कौन सा गलत है? आप बताएं जल्दी। ज्ञान वाला आप बताओ। ज्ञान कहां प्राप्त हुआ था इन्हें? पावापुरी में तो मौत हुई थी। जम्बे ग्राम, ऋजुपालिका नदी के किनारे। महावीर स्वामी के किस शिष्य ने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की हुई है? जामाली, गोसाल, भद्रबाहु, स्थूलबाहु। आजीवक संप्रदाय की स्थापना इनमें से किसके द्वारा की गई है? तेज बोलो, मुंह से हाथ हटा के। गोसाल, आप बोलो। मोखली पुत्र, ये गोसाल। नेक्स्ट आता है, जैन धर्म के त्रिरत्न इनमें से कौन कौन से माने जाते हैं? सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण, सम्यक दर्शन, सत्य अहिंसा ब्रह्मचर्य, अनंत ज्ञान, अनंत दर्शन, अनंत सुख, इनमें से कोई भी नहीं। बोलिए आप, आप बताओ। ए। नेक्स्ट आता है, चंद्रगुप्त मौर्य ने कौन से धर्म को, सॉरी जैन धर्म को अपनाया, मगर किससे, कौन, किससे इन्होंने जैन धर्म की दीक्षा ग्रहण की थी? स्थूलभद्र, भद्रबाहु, घोषाल और इनमें से कोई भी नहीं। भद्रबाहु, स्थूलभद्र, आपका भाई इस बार तो पांडे जी मार गए। भद्रबाहु से, स्थूलभद्र नहीं। नेक्स्ट है, किस अभिलेख में वर्णन है कि कलिंग से नंदराज प्रथम जिन की प्रतिमा उठाकर ले गया था? हाथी गुम्फा अभिलेख में, श्रवण वेलगोला अभिलेख में, कहोम अभिलेख में या कोहम अभिलेख में, इनमें से कोई भी नहीं। जिन यानी जिनेंद्र जिन्हें बोलते हैं, उनकी प्रतिमा उठाकर ले गया, कौन से अभिलेख में इसका वर्णन किया गया है?
नहीं पता। हाथी गुम्फा अभिलेख में। कलिंग जब आए तो हाथी गुम्फा लगाओ। अवतारवाद का सबसे पहले वर्णन किस ग्रंथ में किया गया है? ऋग्वेद, भगवद गीता, मत्स्य पुराण, मनुस्मृति। अवतारवाद का वर्णन सबसे पहले किस ग्रंथ में किया गया है? जी, किसमें? भगवत गीता में। ऐसे थोड़ी होता है सी और डी में से कोई भी लगा दो। मैं सी और डी में से कोई भी लगा दूं तो भी गलत है तुम्हारा, भगवत गीता में किया गया है। नेक्स्ट है, किस यूनानी दूत के द्वारा गरुड़ ध्वज की स्थापना की गई? हेलियोडोरस, हिकेटियस, मेगस्थनीज, इनमें से कोई भी नहीं। पक्का? हाँ जी, हेलियोडोरस। किस प्राचीन शासक ने दो अश्वमेध यज्ञ करवाए? पुष्यमित्र शुंग, प्रवरसेन, कुमारगुप्त, समुद्रगुप्त। शुंग वंश के पुष्यमित्र शुंग के द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ करवाए। दक्षिण भारत से उत्तर भारत में वैष्णव भक्ति को या भक्ति आंदोलन को लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? आलाबार संतों को, रामानंद को, शंकराचार्य को, रामानुजाचार्य को। रामानुजाचार्य। रामानंद पढ़ाया है भाई, दो बार रिवीजन करवाया है, ठीक है। नेक्स्ट है, प्राचीन महाजनपदों में कौन सा जनपद दक्षिण भारत में स्थित था? मत्स्य, सूरसेन, काशी, अस्मक। मत्स्य, आप बोलो। दक्षिण भारत में, गोदावरी के दक्षिण में चला जाता है, कौन सा? अस्मक था। किस शासक को पितृहंता कहा गया है? अजात शत्रु, बिंबिसार, बिंदुसार, उदयन। पक्का? यहां पर दो नाम मिलेंगे, अजात शत्रु भी है, उदयन को भी ये कहा जाता है। पुराणों में किस शासक को दूसरे परशुराम का अवतार माना गया है? कालाशोक, महापद्म नंद, अजात शत्रु, इनमें से कोई भी नहीं। महापद्म नंद, इसे दूसरे परशुराम का अवतार माना जाता है। प्राचीन भारत पर सबसे पहले आक्रमण इनमें से किसके द्वारा किया गया? दारा प्रथम, सिकंदर, मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गोरी। सबसे पहले आक्रमण करने वाला कौन था?
दारा प्रथम, बोलिए बोलिए। सिकंदर, ऐसा सबसे पहले ये आया था दारा प्रथम, डेरियस प्रथम, ईरानी शासक, इसी को तो सिकंदर ने हटाया था, हखामनी वंश। दारा प्रथम सही है। सिकंदर ने भारत में इनमें से कौन से शहर की स्थापना की? सिकंदरिया, बुकेफाल, बेबीलोन, तक्षशिला। जी, अरे बताया था उसने अपने प्रिय घोड़े की याद में बुकेफाल और एक निकोया, जिसे विजयनगर कहते थे, यहाँ पर बुकेफाल आ जाएगा। चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस निकोटर के बीच में जो युद्ध हुआ वो कब हुआ था? सेल्यूकस निकोटर यूनानी सेनापति था, कमांडर था, वो युद्ध कब हुआ? 304, 5, 6, 7, 5 में, 5 में, बोलिए 6 में। मतलब उसमें जब खेत की कटाई हो जाती है तो कुछ लोग बाद में जाते हैं कि कुछ बचा कुचा उठा लाएं, तब 305 ईसा पूर्व में हुआ था, जब उसे 4 प्रांत मिल गए थे अफगानिस्तान के, काबुल, कंधार, है ना, बलूचिस्तान, और उसकी लड़की का विवाह भी कर दिया था हेलेना का। किस इतिहासकार ने चंद्रगुप्त की सेना को डाकुओं का गिरोह कहा है? Justin, Appian, Appian, Megasthenes, Vincent Smith. डाकुओं की सेना या डाकुओं का गिरोह कहा जस्टिन ने। अशोक ने किस अभिलेख में कलिंग युद्ध के बारे में लिखा है या कलिंग युद्ध का वर्णन है अशोक के किस अभिलेख में? इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट है, ये शायद तेरहवें में आता है ना। अशोक के बाद कौन शासक बना मौर्य वंश का? बृहद्रथ, दशरथ, कुणाल और तीवर। अशोक के बाद कौन शासक बना? दशरथ, राम के पिता दशरथ। बृहद्रथ अंतिम मौर्य शासक है तो ये तो बना नहीं। कुणाल जो था ये बना है, सी। इनमें से क्या सही नहीं है? ठीक है, समाहर्ता राजस्व विभाग का प्रमुख है, सन्निधाता कोषाध्यक्ष है, प्रदेष्टा दीवानी न्यायालय का न्यायाधीश है, अंतपाल सीमावर्ती किलों के रक्षक को कहा जाता है। क्या सही नहीं है? बोलिए।
क्या? शायद भी सन्निधाता तो सही है, कोषाध्यक्ष ही होता था, समाहर्ता भी सही है, अंतपाल भी सही है, प्रदेष्टा जो है ये नहीं है सही। सुदर्शन झील का निर्माण इसमें से किसने करवाया या पुनर्निर्माण जो है वो किसने करवाया? पुष्यगुप्त, तुषास्प, कनिष्क, इनमें से कोई भी नहीं। सुदर्शन झील गुजरात, सौराष्ट्र, पुष्यगुप्त। नहीं पता ना, गलत में लिख लेना। पुष्यमित्र शुंग के द्वारा जो अश्वमेध यज्ञ करवाए गए उसके पुरोहित कौन थे? जैमिनी, पतंजलि, वासुदेव, इनमें से कोई भी नहीं। Jaimini, very good. Patanjali, Patanjali थे भाई। अरे नेक्स्ट है, किस वंश ने इतिहास में सबसे पहले लेड या शीशे के सिक्के चलवाए? शुंग वंश, कण्व वंश, सातवाहन वंश, कुषाण वंश। पक्का सातवाहन वंश है ना, आंध्र या सातवाहन वंश ने सबसे पहले लेड के सिक्के चलवाए। ये मात्र सत्तात्मक था, गौतमी पुत्र शातकर्णी सबसे शक्तिशाली था। किस व्यक्ति के द्वारा चमड़े के सिक्के चलवाए गए? निजामुद्दीन सक्का के द्वारा चमड़े के सिक्के चलवाए गए। अगला है, गाथा सप्तशती की रचना इनमें से किसके द्वारा की गई? सोमदेव, जयदेव, राजा हाल, रानी मलयवती। गाथा सप्तशती सोमदेव, बोलिए, ये रचना की है राजा हाल के द्वारा। इनमें से किस शासक के दरबार में नागार्जुन, चरक, अश्वघोष जैसे विद्वान रहते थे? अशोक, चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, कनिष्क, समुद्रगुप्त। द्वितीय विक्रमादित्य, बोलिए। कनिष्क, इसके दरबार में रहते थे ये सभी। मृत शासकों की स्मृति में मंदिर और मूर्तियों का निर्माण किस राजवंश ने करवाया है? गुप्त वंश, मौर्य वंश, कुषाण वंश, इनमें से कोई भी नहीं। बोलिए। अरे ये लिखाया है कुषाण वंश। चीनी यात्री फायान भारत में कितने साल तक रहा? चार, पांच, छह, सात। चार साल रहा। कितने साल रहा नहीं पता। चार, छह साल तक रहा।
भारत में कोट, पजामा, ओवरकोट का प्रचलन किस वंश के शासकों ने शुरू किया? जी, शक या कुषाण, दोनों अलग हैं, लेकिन कुषाण का नाम ज्यादा मिलता है, शक का कम मिलता है। फाह्यान के द्वारा ग्रंथ लिखा गया जिसमें 138 देशों का वर्णन है, वह ग्रंथ कौन सा है? सी यू की, पीओ पीओ की, इंडिका, इनमें से कोई नहीं। इंडिका तो मेगस्थनीज की है। अब ये दो बचते हैं, सी यू की। ठीक है, ये तो रहे इतिहास के क्वेश्चन। लास्ट है इतिहास का। कश्मीर के व्यवस्थित इतिहास की जानकारी कौन सी किताब से प्राप्त होती है? कल्हण के द्वारा लिखी गई राजतरंगिणी से। अब अगले जो क्वेश्चन रहेंगे वो रहेंगे कंप्यूटर से संबंधित। गेम खेलना आसान हो जाता है किससे? माउस से, कीबोर्ड से, जॉयस्टिक से, मॉनिटर से। जॉयस्टिक के द्वारा गेम खेलना आसान हो जाता है, इनपुट डिवाइस है। प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? इंटेल, विशेष कार्य कार्ड, रैम, सीपीयू। बोलो किसे? इंटेल, रैम, सीपीयू, यहां पर आएगा ये। नेक्स्ट है, किसका उपयोग करते हुए पहला कंप्यूटर प्रोग्राम किया गया था? किसका उपयोग करते हुए पहला कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया गया था एक तरीके से, है ना? मशीनी लैंग्वेज, ये क्या है? Machine language, assemble language, source card, ये दो ऑप्शन एक जैसे हो गए, यहाँ पर लिख लेते हैं हाई लेवल लैंग्वेज। बताओ पहला कंप्यूटर प्रोग्राम किसके उपयोग से बनाया गया? असेंबल लैंग्वेज पहला बनाया मशीनी लैंग्वेज जो कि जीरो और वन से ही बनता था। आईबीएम छोड़ दो, जीरो और वन बाइनरी डिजिट ही तो समझता है, तो पहला प्रोग्राम उसी ढंग से बनाया गया।